Hey guys, my name is Dr. Shubham Muley and welcome back to BIOKATTAA. So मुझे मालूम है आज मुझे टेस्ट सॉल्व करने में थोड़ी सी देरी हो गई है, लेकिन उसके लिए मैं सॉरी नहीं कहूँगा और आप मुझे कॉन्ग्रेचुलेशंस कहेंगे, क्योंकि आज जो है मैंने पूरी फॉर्मेलिटीज़ जो लगती है अनअकैडमी पे, अनअकैडमी पे पढ़ाने के लिए वो सारी मेरी कंप्लीट हो चुकी है। मैं अनअकैडमी के लिए पढ़ाने के लिए अब जो है तैयार हूँ, ठीक है। लेकिन मेरे अभी टी शर्ट आनी बाकी है, तो जैसे ही टी शर्ट आ जाएगी वैसे ही मैं जो है आप सबको अनअकैडमी पे जो है पढ़ाने वाला हूँ। तो ठीक है, सो इसी बात पे एक लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है। और सब्सक्राइब से याद आया कि हमारे थाउजेंड सब्सक्राइबर्स भी कंप्लीट हो चुके हैं, तो उसके लिए भी thank you. And जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर दो। So I am ready to begin. So आज जो है हम सॉल्व करने वाले हैं NTA NEET test अभ्यास की टेस्ट नंबर कितनी, 56। So let's begin. सो अब तक ने आपने किसी टेस्ट का सोल्यूशन नहीं देखा होगा तो उसकी लिंक जो है प्लेलिस्ट जो है नीचे है, तो आप सारे NTA NEET test अभ्यास की जो है आंसर की देख सकते हो, ठीक है, सॉल्यूशंस देख सकते हो बायो के। So first question, select the option regarding the tissues that are grouped under the ground tissues. All the tissues internal to endodermis, all the tissues external to endodermis, all the tissues except epidermis and vascular bundles, epidermis and cortex. देखो क्या पूछा है, ग्राउंड टिश्यू, ठीक है, कौन से कौन से ग्राउंड टिश्यू होते हैं और कौन हमें पूछा है कि कौन से छोड़ के ग्राउंड टिश्यू होते हैं। तो यहाँ पे दिखा है all tissues except epidermis and vascular bundle, जो कि सी ऑप्शन है, that is most correct, ठीक है। अगर देखो एपिडर्मिस हटा दो और वैस्कुलर बंडल्स हटा दो, हटा दो आप, तो क्या क्या बचता है आपके पास, कॉर्टेक्स, हाइपोडर्मिस, ठीक है, फिर एंडोडर्मिस, then पीथ, ये सारे जो है ये क्या है, ये ग्राउंड टिश्यूज है, ठीक है। So all tissues except epidermis and vascular bundles are the ground tissues. So C option. Each of this circles represent an animal group. Okay, ये जो ईच सर्कल है ये एनिमल ग्रुप दिखाता है। So which one of this options has animal groups which can be depicted by the diagram. So मतलब क्या है, देखो ये जो बड़ा है ना एक, एक एनिमल ग्रुप है, ठीक है, और उसके अंदर का अभी दो नंबर का जो सर्कल है वो उसका सब कैटेगरी होगा, फिर दो नंबर के सर्कल का जो तीन नंबर उसमें जो सर्कल है वो उसका सब कैटेगरी होगा। मतलब क्या, ये सबसे बड़ा कैटेगरी किसी भी फाइलम का हो सकता है, ठीक है, अब तक ऑप्शन नहीं देखे हमने, और उसी दो वाला उसका सब कैटेगरी, ये इसका सब कैटेगरी, जैसे कि हम इसमें देखते हैं ये किंगडम होगा, ये क्या होगा, फिर सब किंगडम होगा, फिर ये क्या होगा, ये कुछ तो भी डिवीजन होगा, फिर ये क्लास होगा, फिर स्मॉल फैमिली होगा, मतलब क्या उसका सब ग्रुप सब ग्रुप सब ग्रुप, ठीक है। तो ऐसा हमें कौन सा करेक्ट है ये पहचानना है, ठीक है। सो यहाँ पे देखो वन का इसने बोला है animals with three germ layers, ठीक है, animal with three germ layers. तो थ्री जर्म लेयर्स कहाँ से शुरू होते हैं, I think from Platyhelminthes या प्लैटीहेलमिन्थेस टू कॉर्डेटा, इन सबके पास थ्री जर्म लेयर्स है, ठीक है। तो ए मतलब वन वाला अगर प्लाटीमेलिन प्लाटीहेलमिन्थेस में से कॉर्डेटा कोई भी हो सकता है। तो अभी सेकंड ईयर पे आते हैं, तो एनिमल्स हैविंग बायलैटरल सिमेट्री, तो यहाँ पे देखो बायलैटरल सिमेट्री कहाँ पे होती है, क्वालिटी प्लाटीहेलमिन्थेस में होती है, ठीक है। कॉर्डेटा में प्लाटीहेलमिन्थेस एस्केलमिन्थेस में होती है। देन इकाइनोडर्मेटा में देखो, इकाइनोडर्मेटा में कुछ कुछ को नहीं होती है, मोस्टली वहाँ पे जो है रेडियल सिमेट्री हमें देखने को मिलती है, तो वो तो नहीं होगा, ठीक है। सो फिर उसके बाद क्या दिया है, तो यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा नहीं होगा, एक तो प्लाटीहेलमिन्थेस होगा, एस्केलमिन्थेस होगा ये, नहीं तो फिर क्या होगा, फिर कॉर्डेटा का कोई तो भी होगा। सो, फिर उन्होंने तीसरा दिया है सब animals with no coelom. So अगर ये जो है ये विथ नो सिलोम जो है, ठीक है, मतलब triploblastic bilateral symmetry with no coelom, so they are Platyhelminthes, ठीक है। प्लाटीहेलमिन्थेस है मतलब ये पक्का जो है प्लाटीहेलमिन्थेस है। आपके तीन लेयर के अनुसार हमें पता पक्का पता पता चल गया कि ये प्लाटीहेलमिन्थेस है। फिर एनिमल्स विथ काइटिनस एक्सोस्केलेटन, तो अभी प्लाटीहेलमिन्थेस में काइटिनस एक्सोस्केलेटन आता है क्या? ऑर्थोपोडाज में आता है। और ऑर्थोपोडाज की कोई कैरेक्टरिस्टिक है क्या? नहीं है। सब कैटेगरी है क्या प्लाटीहेलमिन्थेस का ऑर्थोपोडा? नहीं है, तो छोड़ दो, ठीक है, ये तो गलत है। फिर एनिमल्स विथ रेडियल सिमेट्री, अभी एनिमल्स विथ रेडियल सिमेट्री किस किस में होता है? रेडियल सिमेट्री निडारिया में होता है, टीनोफोरा में होता है, इकाइनोडर्मेटा में होता है, ठीक है। सो देन सेकंड क्या दिया है, तो इनमें से तीनों में से कोई भी हो सकता है। Animals with calcareous ossicles, calcareous ossicles किस में होता है? इकाइनोडर्मेटा में, ठीक है। तो मतलब ये क्या हो सकता है? इकाइनोडर्मेटा हो सकता है। So animal with rasping organs called as radula, अभी इकाइनोडर्मेटा में रेडुला होता है क्या? नहीं, किस में होता है? मोलिस्का में होता है, तो ये भी है, यहाँ पे ये गलत हो गया, ठीक है, तो ये सीक्वेंस भी सही नहीं है। Then third options with completely extra cellular digestion, कहाँ में होता है? एक्स्ट्रा सेलुलर डाइजेशन प्लाटीहेलमिन्थेस में मोस्टली पाया जाता है। फिर यहाँ पे कुछ कुछ और इसमें भी पाया जाता है, इकाइनोडर्मेटा में भी, मोलिस्का में भी कुछ कुछ होता है। फिर सेकंड क्या दिया है उन्होंने, platy animals with chitinous exoskeleton, extra cellular digestion insects में भी होता है, कुछ कुछ इंसेक्ट्स में होता है, तो ऑर्थोपोडा भी आ सकता है ये। एनिमल्स विथ काइटिनस एक्सोस्केलेटन मतलब क्या, अभी ऑर्थोपोडा तो होगा ये, ठीक है, कंफर्म ऑर्थोपोडा है। So animals with three pairs of legs and two pairs of wings, ये क्या होता है? इंसेक्ट्स होते हैं, ठीक है। अभी नेक्स्ट जो आना चाहिए वो क्या आना चाहिए, इंसेक्ट की sub category. Animals with book gills as their respiratory organs, तो बुक गिल्स किसमें होते हैं? क्रस्टेशियंस में होते हैं, वो सब कैटेगरी है क्या इंसेक्टा की? नहीं, वो अलग है क्रस्टेशियंस, तो ये भी गलत है। So now animals with notochord during the embryonic stages, इसका कैरेक्टरिस्टिक है कॉर्डेटा का। सो एनिमल्स उसका अभी कॉर्डेटा में सब अगला जो आना चाहिए उसका क्या आना चाहिए, sub category. So animals with well defined jaws, Animals with well defined jaws, किसमें जॉज होते हैं? परफेक्ट कॉर्डेटा में, ग्नैथोस्टोमेटा में, अग्नाथा में जॉज नहीं होते, तो ठीक है ग्नैथोस्टोमेटा कॉर्डेटा में आता है, तो ये ठीक है, दो वाला, ठीक है, वन टू जो है फिट बेस रहे उसमें। So animals with twelve pairs of cranial nerves, so बाकी की सब कैटेगरी उसमें ग्नैथोस्टोमेटा की, ठीक है, डिवीजन में कौन कौन से आती है जिसमें twelve pairs of cranial nerves होता है, reptiles, reptilia, aves and mammals, ठीक है, तो वो उसमें आते हैं, तो ये कैटेगरी फिट बैठ रही है। फिर animals which maintain their internal temperature constant, मतलब होमियोथर्म्स, और वो कौन से होते हैं? बर्ड्स और एनिमल्स, तो ये भी इनमें आते हैं, कैसे मैमल्स में आते हैं ना। तो इसका थर्ड का जो दिखा रहा था वो किसी भी पॉसिबिलिटी दिखा रहा था रेप्टिलिया, एव्स, मैमेलिया की, तो उसमें से सब कैटेगरी मैमेलिया में ही आता है, तो ये चारों कंडीशन जो है फुलफिल कर रहा है, सब ग्रुप, सब ग्रुप, सब ग्रुप। कॉर्डेटा का क्लासिफिकेशन वाइज उन्होंने सब ग्रुप दिया है, तो इसलिए इसका ऑप्शन क्या आएगा? Fourth option, that is the option, ठीक है। बहुत एमसीक्यू ये जो है ना बहुत टाइम कंज्यूम एमसीक्यू था। In Mollusca of a New York state which of this expression gives you value between point one to point two. तो देखो इस बार जो है ना एनटीए के हर एक लगभग हर एक टेस्ट में इस स्पेसीज रिचनेस के ऊपर बहुत सारे जो है क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं अब तक, हर एक में आता ही है सवाल। तो ये ना ये कंसेप्ट बेटा आप क्लियर कर लेना एक बार। सो यहाँ पे हमें फॉर्मूला मालूम है, ठीक है, स्पेसीज के रिचनेस का फॉर्मूला मालूम है हमें। सो, वो relationship with species richness and area का फॉर्मूला कैसा होता है, इक्वेशन से दिया गया है, ठीक है। सो, वो uh, क्या है, log of species richness is equal to log of y intercept plus z into log of area, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या दिया गया है, हमें z की वैल्यू दिया गया है, ठीक है। सो z की वैल्यू दिया गया है और उसका एक्सप्रेशन पूछा है तो z के फॉर्म में ये इक्वेशन कैसा आएगा। तो देखो अभी हमारे पास फॉर्मूला क्या है, तो स्पेसीज रिचनेस s दिखाता है, तो ये हमारा पहला नॉर्मल फॉर्मूला क्या है वो देखते हैं, s is equal to log of y intercept मतलब क्या, c, ठीक है, प्लस z, ठीक है, यानी कि स्पेसीज रिचनेस का वो जो ये है log of species richness z, ठीक है, into the log of area. तो हमें z का फॉर्मूला निकालना है, तो पहले क्या करना पड़ेगा, लॉग ऑफ स्पेसीज यहाँ पे जो प्लस के फॉर्म में लॉग ऑफ वाई इंटरसेप्ट है वो इधर लेफ्ट हैंड साइड में भेजना पड़ेगा, तो वो क्या आ जाएगा, log of species richness that is S minus log of y intercept that is S minus C is equal to क्या आ जाएगा फिर log of is equal to क्या आ जाएगा z into log of area. फिर लॉग ऑफ एरिया जो है नीचे आ जाएगा क्योंकि वो यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन में है, इधर इसके आने के बाद क्या आ जाएगा डिवीजन में आ जाएगा, तो वो फॉर्मूला क्या हो जाएगा S species richness minus C y intercept divided by area. So S minus C is equal to upon A is equal to Z. So ये ऑप्शन, ये जो टेस्ट है मुझे लगता है बहुत टाइम कंज्यूम होने वाला है। चार एमसीक्यू में दस मिनट चले गए। The interactions of ligands with the proteins are usually transient होते हैं, ठीक है, theoretical MCQ. Which of the following molecule represent a given structure. तो यहाँ पे देखो OH ग्रुप है, अगर यहाँ पे ओ एच ग्रुप है, ठीक है, तो ये क्या है, राइबो शुगर है, तो राइबो शुगर मतलब आरएनए में होगा। तो monosaccharide that is present in animal style, monosaccharide में नहीं है, ये राइबो शुगर है, मोनोसैकेराइड्स में नहीं होगा। Then monosaccharide that present in inulin, no. Monosaccharide that present in the genetic material of tobacco mosaic virus, RNA, ribo sugar, ठीक है, single standard RNA, so C option. Which combination is correct for the pairing of column 1 and column 2? Alpha 1 antitrypsin, xenograft, roso milk, ro-, rosy milk, toxicity testing. तो देखो रोजी मिल्क किससे रिलेटेड होगा? Human protein enrich milk, milk मतलब प्रोटीन आता है, तो सी का 3 किस में दिया है? देखो अभी टाइम बहुत गया है तो इसलिए ओ, पहले तीनों ऑप्शन में दिया है, चलो ठीक है। टॉक्सिसिटी टेस्टिंग हम किस पे करते हैं? मोस्टली ट्रांसजेनिक एनिमल्स पे करते हैं, तो डी का 4 किस में दिया है? देखो अभी ए एंड बी में दिया है, ठीक है। चलो जीनोग्राफ्ट पिग आ जाएगा इसका अभी। और अल्फा 1 एंटीट्रिप्सिन जो है मोस्टली एम्फिसीमा में दिया जाता है, ये जो है, अ, एल्वियोलाई को प्रोटेक्ट करने के लिए दिया जाता है, सो मोस्टली प्रोटेक्ट करता है तो वो, वो एम्फिसीमा में डिवास्टेट हो जाता है, तो इसलिए एम्फिसीमा हो जाता है, ठीक है। सो ए का 2 बी का 1, सो यहाँ पे बी ऑप्शन है, ठीक है। The correct arrangement of cardiac valves from the right side to the left side is, सबसे राइट हैंड साइड में कौन सी वॉल होती है? ठीक है, ट्राइकस्पिड वॉल, ठीक है, right atrial, right atrium and right ventricle. फिर इधर राइट साइड में और एक वॉल होती है, दैट इज पल्मोनरी ट्रंक की वॉल होती है, पल्मोनरी ट्रंक की सेमिलुनार वॉल। फिर लेफ्ट साइड के एट्रियम में पहले कौन सा आता है, फिर और ऊपर के ऊपर सेमिलुनार वॉल जो कि एओर्टा में होती है, एरोटिक सेमिलुनार वॉल्स बीच में आता है ना, वो बीच में से जाती है, देखो एओर्टा बीच में से निकलती है वेंट्रिकल से, तो और फिर एकदम एक्सट्रीम में कौन सा आता है, मिट्रल वॉल, बाइकस्पिड वॉल। तो यहाँ पे कौन सा ऐसा है, दैट इज डी ऑप्शन, क्योंकि हमें राइट से लेफ्ट तक पूछा है ना उसने कि कैसे राइट से लेफ्ट तक जाता है। Which one is a feature is common to leech, cockroach and scorpion? Leech, cockroach and scorpion. Nephridia तो इधर नहीं होता है, cockroaches green, okay. Cephalization leech में नहीं होता है। वेंट्रल नर्व कॉर्ड जी हाँ तीनों में होते हैं, एंटीने लीच में नहीं होते, तो वेंट्रल नर्व कॉर्ड जो है तीनों में होता है। So that is a characteristics, C option. Which of the following pairs are incorrectly clubbed together? Cells in adult animals which do not divide, heart cells. Okay, equational division mitosis सही बात है। Disc shaped structure that are surface of centromeres सही बात है। Initiation of assembly of mitotic spindle, mitotic नहीं प्रोफेज आना चाहिए यहाँ पे, तो D option is incorrect. Which type of primer is used the genetic engineering tool polymerase chain reaction?
तो देखो पॉलीमर जब प्राइमर अटैच होता है ना, जब भी एनिलिंग करते वक्त वो थ्री डैश एंड से अटैच होता है, ठीक है, और उसका फ्लो जो कैसा होता है वो बढ़ता जाता है, प्राइमर की जो लेंथ बढ़ाते जाता है वो कैसे five dash to three dash direction में जाता है। सो, जो भी प्राइमर होगा वो थ्री डैश एंड पे लगेगा और वो कॉम्प्लीमेंट्री होगा to the three dash end of the DNA template. So complementary to the three dash end of the DNA template, that is B option. NCERT में आपके डायग्राम दिए तो डायग्राम से आप जो है इजीली उसे आइडेंटिफाई कर सकते हो। The nucleus is significant organelle found in the cell. Okay, read the following statement about the nucleus and detect the option that is correctly determines the number of false statements. गलत कितने हैं ये पूछा है, इतना घूम फिरा के सीधा सीधा पूछ सकते थे कि identify the false statements. The nuclear envelope consist of two parallel two parallel membranes having space between them is called as pericentriolar space, perinuclear space कहते हैं, तो ये गलत है। The outer membrane of the nucleus is usually remains continuous with Golgi apparatus, no, endoplasmic reticulum होता है वहाँ पे, तो ये भी गलत है। The nuclear matrix of और the site nucleoplasm contains nucleolus and chromatin. Okay, larger and more numerous nuclei are present in cells actively carrying out lipid synthesis. Larger and more numerous nuclei takes place in a, क्या पूछा है, actively carrying lipid synthesis. No, जो प्रोटीन सिंथेसिस करते हैं राइबोसोम, उसमें जो है large and more numerous nuclei होते हैं, ना कि इन लिपिड सेल्स। सो यहाँ पे थ्री स्टेटमेंट जो है, थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, बाकी सब जो है रॉन्ग है, तो तीनों तीन गलत हो गए। Which of the follow, which of these glands are correctly matched with their embryonic origin and chemical nature of the hormones? Adrenal cortex, ectoderm, no, adrenal cortex derived from mesoderm, adrenal medulla derived from ectoderm, तो ये अलग अदला बदल करना चाहिए था। पैनक्रियाज एंडोडर्म है, इंटरनल डाइजेस्टिव ग्लैंड से एंडोडर्म से डेराइव होती है, तो ये भी गलत है। पैराथायराइड ग्लैंड एंडोडर्म, जी हाँ, पॉलीपेप्टाइड हार्मोन होता है, तो सही है, तो fourth option. The alimentary canal of the deceased individual was cut transversely for the examination of the arrangement of the layers from outside to inside, मतलब बाहर से अंदर। Select the correct sequence. तो सबसे बाहर का लेयर कौन सा, सिरोसा, फिर मस्कुलरिस आता है तो उसमें लॉन्जिट्यूडनल होते हैं, आउटर लॉन्जिट्यूडनल, इनर सर्कुलर, और फिर submucosa and then mucosa. So that is C option. Danny ate spinach salad mutton curry for the lunch, okay, सब बहुत कुछ खाया। At which of the following trophic levels did Danny function in this food chain? Producer, producer तो खुद नहीं खा रहा है, वो प्रोड्यूसर पे डिपेंड है, जो प्रोड्यूस कर रहा है उसके ऊपर डिपेंड है, मतलब वो प्राइमरी कंज्यूमर तो है, और जो प्राइमरी कंज्यूमर के ऊपर डिपेंड है मतलब क्या, गोट, ठीक है, गोट का मटन होता है, गोट जो है प्रोड्यूसर के ऊपर डिपेंड होती है, तो जो प्राइमरी कंज्यूमर पे डिपेंड होता है उसे सेकेंडरी कंज्यूमर कहते हैं। तो यहाँ पे डैनी जो है दोनों काम कर रहा है, प्राइमरी और सेकेंडरी का, टर्शियरी तो नहीं, प्राइमरी और सेकेंडरी, मतलब 2 एंड 3, सी ऑप्शन। ऐसे एमसीक्यू में मजा आता है जो कॉन्सेप्चुअल होते हैं। Determine the sequence for the line of descent in human evolution that is most accepted one. तो सबसे पहले क्या, Dryopithecus, Australopithecus, Homo habilis first human like, then Homo erectus and then Homo sapiens, जो कि आइस एज में आए थे 75,000 ईयर्स, 75,000 टू क्या है वो 10,000 years ago. So C option. The solubility of 3 nitrogenous wastage is arrange in ascending order. तो सबसे ज़्यादा सोल्यूबिलिटी एस थ्री की है। द टॉक्सिसिटी लेवल्स भी ऐसे अरेंज किए असेंडिंग ऑर्डर, तो सबसे ज़्यादा टॉक्सिसिटी टी थ्री की होगी। सो यहाँ पे ammonia is the most toxic and most soluble, तो उसका क्या आएगा S three, S three, S three and T three. Urea उसके बाद आता है, तो उसका लेवल क्या होगा एस टू, टी टू। और यूरिक एसिड सबसे कम सोल्यूबल होता है और सबसे कम टॉक्सिक होता है, तो एस वन, टी वन। सो यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन में दिया है, तो D option. The saliva in the mouth and the tears from the eyes will be included under the category of innate immunity, that is, they are the physiological barriers. The secondary pollutant has caused the significant damage to the beauty of the historical monument like Taj Mahal and Red Fort. Identify the correct match of the responsible pollutant and its characteristic feature. So ये जो मोन्यूमेंट है अपना ताजमहल, ठीक है, उसके वो मार्बल से बना है मोस्टली, ठीक है। तो ये जो मोन्यूमेंट है ये क्या हो रहा है, सिग्निफिकेंट डैमेज हो रहा है उनको सेकेंडरी पोल्यूटेंट की वजह से। तो मोस्टली ये डैमेज होता है वो nitrogen oxides, dioxide and sulphur dioxide की वजह से होता है, ठीक है, जो एटमॉस्फेयर में रिएक्ट करते हैं और वो, अ, S two S O four पात, अ, बनाते हैं या फिर नाइट्रिक एसिड बनाते हैं, ठीक है, और सल्फ्यूरिक एसिड बनाते हैं, और ये रेन के थ्रू नीचे आ जाते हैं और वो अफेक्ट करते हैं। तो एसिड रेन का ratio S two S O four and H N O three, ठीक है, वो क्या होगा मोस्टली सेवन एस टू थ्री रहता है, ना कि थ्री एस टू सेवन, ठीक है। S two S O four seven रहता है, H N O three three रहता है, तो ये गलत है। फोटोकेमिकल स्मॉग नहीं, जैसा कि मैंने कहा acid rain is responsible. तो सी ऑप्शन देखो, acid rain P H is less than point point five point six, तो ये सही बात है, एसिड रेन जिसका पी एच 5.6 है वो अफेक्ट करता है इनको, तो C option. Which components of the human semen are correctly matched with the gland secretin? Citric acid, prostate gland, fibrinogen, seminal vesicle, prostaglandins, prostate gland नहीं, prostaglandins भी सेमिनल वेसिकल सिक्रेट करती है, तो ये गलत है। फ्रुक्टोज सेमिनल वेसिकल, जी हाँ ये सही है, तो यहाँ पे सी नहीं है, बाकी सब सही है, तो 1 2 एंड 4।
The thick, the thick filament of the myofibril is a part of muscle fiber. Select the incorrect statement. गलत कौन सा है? Each thick filament is polymerized protein of monomeric meromyosins. जी हाँ सही बात है। Each meromyosin has two important parts, globular head with short arm and tail. सही बात है। The heavy meromyosin components form the cross arms of thick filaments. जी हाँ वो cross form, cross arms form करते हैं, सही बात है। HMM. The short arm, the short arm of the light meromyosin has active ATPase enzyme activity. No, heavy arm को ही होती है, ठीक है। ग्लोबुलर हेड को पास जो है वहाँ पे जो है ATPase बाइंडिंग साइट होती है, तो ये गलत है। So D option is incorrect. What is the combination for the option fill up the blank spaces A B C D correctly given below? Bacterium dash dash clot buster activity. तो सी ए का क्या होना चाहिए? कौन सा बैक्टीरियम जो है, साइंटिफिक नेम क्या है उसका जो क्लॉट बस्टर एक्टिविटीज करता है? So mostly clot buster activities, ठीक है, सेकंड देखता हूँ पहले। Aspergillus niger citric acid, Aspergillus niger citric, niger क्या है? एस्परजिलस नाइगर क्या है? फंगस। तो बी का फंगस किसमें देखो, सो सी ऑप्शन यहाँ पे एलिमिनेट हो गया। फिर यहाँ पे फंगस मोनोस्कस परप्यूरा क्या फॉर्म करता है? स्टैटिन्स। तो स्टैटिन्स किधर, इधर ये स्ट्रेन दिया है, स्टैटिन, ओके, तो यहाँ पे स्ट्रेन दिया है, ठीक है। Bacterium dash dash butyric acid क्या है? Bacterium butyric acid Clostridium butylicum. So D का क्लॉस्ट्रिडियम ब्यूटिलिकम कहाँ पे दिया है? तो स्टैटिन आएगा, साइक्लोस्पोरिन तो नहीं आता है, तो सी तो नहीं आएगा, तो स्ट्रेप्टोकोकस होगा फर्स्ट का, बैक्टीरियम स्ट्रेप्टोकोकस क्लॉट बस्टर एक्टिविटी, ठीक है। तो स्ट्रेप्टोकाइनेस नहीं, streptococcus is fine. So B option, या देखो लॉजिकली सॉल्व किया है। What is the correct fate of ammonium ions in the plants? It undergoes transamination with the alpha ketoglutaric acid. देखो अमोनियम आयंस में क्या होता है, बाद में फेट क्या होता है कि ये जो है रिएक्टिव अमाइनेशन के अंडर जाता है, ठीक है, और फिर ये क्या करता है, it reacts with alpha ketoglutaric acid, और उससे ये क्या करता है, ग्लूटामेट फॉर्म करता है, ठीक है, जो फिर से एक बार ट्रांसअमाइनेशन के थ्रू जाता है और ये वो अमाइनो एसिड जो है बनाने में हेल्प करता है। तो ऐसा, ऐसा डी ऑप्शन में है, ठीक है, तो D option will be correct. Following are the given sequences of mRNA. Identify one that will not undergo the complete translation. A U G U C U G, यहाँ पे ऑब्जर्व करोगे आप तो ये देखो यहाँ पे ना थर्ड इसमें ही यू ए ए है, ठीक है। तो यू ए क्या है, टर्मिनेटिंग कोडन है, तो ये कंप्लीट यहाँ ही पर रुक जाएगा, ये कंप्लीट ट्रांसलेशन के अंदर नहीं जाएगा, ठीक है। देखो ऐसे में क्या करना है आपको, स्टॉप कोडन जो है ढूंढने है, ठीक है। जब ऐसा क्वेश्चन आएगा तो उसमें U A A, U G A and U A G, this are the stop codon, और जहीं पे मिलेंगे वहां पे जो है ट्रांसलेशन रुक जाता है, तो D option. Which of this properties are seen in Hibiscus rosa sinensis? Leaves and alternate phyllotaxy, जी हाँ उनमें होती है, ठीक है। मालवेसी फैमिली का तो फीचर है। पॉलीकार्पली सिंकार्पस इंफीरियर हो रही है, सुपीरियर होती है, तो ये गलत है। ट्विस्टेड एस्टिवेशन, जी हाँ। बेसल प्लासेंटेशन है, बेसल नहीं होता है, एक्साइल होता है उसमें, तो 1 and 3 are correct. First action spectrum of photosynthesis based on the study of Cladophora was given by Engelmann, जी हाँ, D option. Observe the action potential that state the events occur in the phase 1, phase 2. Action potential increase हो रहा है फेज 1 में, एक्शन पोटेंशियल इंक्रीज हो गया, यहाँ पे रुक गया, फिर यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है, तो सोडियम आयंस का यहाँ पे खुल जाएगा वो, या अंदर आएंगे जब एक्शन पोटेंशियल इंक्रीज होता है माइनस सेवेंटी से इतना प्लस थर्टी तक पहुंच जाता है, और उससे फिर आता है तो फिर पोटेशियम आयन की एंट्री होती है। तो देखो यहाँ पे sodium ions open causing movement of sodium ions from the axoplasm into the extracellular fluid and potassium channels open causing the movement of potassium ions from the axoplasm to the extracellular fluid. और ये, ये फिर से क्या हो जाता है, एक्शन पोटेंशियल जो है कम हो जाता है, ठीक है, माइनस तक आ जाता है। So that is the option will be correct. या observe the picture, okay picture observe करो, क्या है, ट्री है, उसमें अलग अलग पक्षियों को अलग अलग जोन दिया गया है, तो इसे क्या कहते हैं हम, रिसोर्स पार्शनिंग, ठीक है। रिसोर्स पार्शनिंग मतलब क्या, एक ही स्पेसीज तो एक ही, एक दो स्पेसीज है क्लोजली रिलेटेड, ठीक है, तो वो एक ही सोर्स पे खाने के लिए डिपेंड करती है, तो कोई भी एक्सटिंक्ट ना हो, किसी को हम ना पहुंचते, क्या कर लेती है अपने अपने एरिया से एक तो खाने के बांट लेती है, ना तो फिर टाइम जो है बांट लेती है। उसके थ्रू क्या हो जाता है कि ये दोनों जो है एक दूसरे के साथ साथ जो है ग्रो करते हैं, एक दूसरे के साथ साथ बढ़ते हैं, एक्सटिंक्ट होने नहीं होते। तो ऐसे फिनोमेनन को रिसोर्स पार्शनिंग कहा जाता है, तो C option. During the muscle contraction hydrolysis of ATP results in a change in the myosin, myosin में हेड में चेंज होता है, ठीक है, conformation of myosin head, so B option. Determine the statement that is not related to sporopollenin. The hard outer layer of the pro, uh, pollen grain is called exine and it is made up of sporopollenin. जी हाँ, it is one of the most organic material. जी हाँ, which is produced by endothecium. No, tapetum produce करता है, तो it is not related to sporopollenin. आगे बढ़ते हैं। Which of the following terms have been grouped collectively? Sclerenchyma, hypodermis, dicot stem. Parenchymatous होता है हाइपोडर्मिस डाइकॉट में, तो ये गलत है। पैरेन्काइमेटस नहीं, कोलेन्काइमेटस होता है, सॉरी, जो कि नीचे दिया है। कोलेन्काइमेटस हाइपोडर्मिस, यहाँ पे क्या होना चाहिए, डाइकॉट होना चाहिए और ऊपर मोनोकॉट होना चाहिए, तो ये गलत है।
Star shape pericycle of the dicot root, ठीक है, ये हाँ मोस्टली नहीं पेरिसाइकल में नहीं होता है, एंडोडर्मिस में होता है। Star shape endodermis of the dicot root, ठीक है, तो D option. Each one of the following option has rule regarding the certain animal group and exception from that group written in brackets. Reptiles are incompletely four chambered heart, लेकिन कंप्लीटली फोर चेम्बर्ड किसमें आता है? क्रोकोडाइल, जो कि ब्रैकेट में दिया है। Amphibians have two pairs of limbs, लेकिन इक्थियो फिश जो है लिम्बलेस एम्फीबियन है, जो कि ब्रैकेट में दिया है। Sponges are found in marine water, लेकिन उसमें एक ही जो है फ्रेश वाटर स्पॉन्जी है, this is that is Spongilla. Round worms are monoecious, तो first of all round worms are dioecious, और ठीक है एस्केरिस भी डायोशियस है, तो ये कुछ रिलेटेड मैटर नहीं करता है। क्या ये P Q R S are the four places given below, following the map arrange this into increasing order of diversity, मतलब सबसे कम से सबसे ज़्यादा तक। तो यहाँ पे देखो इक्वेटर रीजन में ज़्यादा होता है स्पीसीज डाइवर्सिटी, और जैसे हम इक्वेटर से पोल में जाते हैं तो कम कम हो जाता है। तो सबसे कम जो पोल के पास होगा उसका होगा। क्यू देखो यहाँ पे पोल के ऊपर के पोल के पास से एकदम, तो यहाँ पे क्यू का सबसे कम होगा। फिर इक्वेटर में कौन है? अफ्रीका है पूरा, तो अफ्रीका में सबसे ज़्यादा होगा, ठीक है। तो पी कहाँ पे सबसे ज़्यादा है? सी और डी में, और क्यू लास्ट दोनों में है, ठीक है। फिर आर जो है वो यहाँ पे पी के पास है, एस देखो यहाँ पे पोल के पास जा रहा है, एक लाइन यहाँ पे, तो एस में कम होगा, तो क्या होगा सीक्वेंस? क्यू एस फिर आर और फिर पी। पी में सबसे ज़्यादा स्पीसीज डाइवर्सिटी होगा क्योंकि असेंडिंग ऑर्डर में कहा है ना हम, increasing order. The fungus use in a production of hallucinogenic drug LSD. The fungus which affects the crop plants causing powdery smuts. The fungus causing rust mustard in plant. The fungus production of cyclosporine. तो यहाँ पे देखो fungus which is used in production of cyclosporine कौन सा होता है? ड्यूटेरोमाइसेट्स, ठीक है। साइक्लोस्पोरिन के लिए हम क्या ट्राइकोडर्मा यूज करते हैं, ट्राइकोडर्मा जो है मोस्टली ड्यूटेरोमाइसेट को बिलोंग करता है। तो यहाँ पे फोर का वन किधर दिया है? बी ऑप्शन में दिया है, तो यही इसका आंसर होने वाला है। एक ही ऑप्शन में फोर का वन दिया है, तो यही इसका आंसर होने वाला है। टाइम सेव करते हैं, ऑलरेडी बहुत वेस्ट हो चुका है। Match the proteins with their appropriate families, collagen, trypsin, insulin, insulin hormone है। सो थ्री का वन देखो किसमें दिया है, एक ही ऑप्शन में दिया है, तो यही इसका आंसर होने वाला है, थ्री का one. Insulin hormone is hundred percent sure हूँ। तो आगे बढ़ते हैं, टाइम सेव करते हैं।
The modern day washing powders have some botanical biological content, क्या होता है उसमें? लाइपेजेस होते हैं एंड प्रोटीएज होते हैं, ठीक है, to break down lipid and proteins, ठीक है। तो ये थ्योरेटिकल एमसीक्यू है इसलिए जल्दी सॉल्व कर दिया। State which of the following statements about the blood groups ABO and RH system taken together as correct. The blood group having all the possible antigens present in these two systems is universally recipient. The blood group having all the possible antigens present in two systems, in these two systems, मतलब RH और ABO में, which is blood group having all the possible antigens, मतलब क्या A and B दोनों है। तो AB जो है वो यूनिवर्सल रिसिपिएंट होता है, AB नेगेटिव मोस्टली, ठीक है, तो ये सही लग रहा है मेरे को। The blood group considered as a universal donor is also commonest blood group in the humans. Universal donor O negative universal donor है मोस्टली, ठीक है, तो O यहाँ पे कॉमनेस्ट कौन सा होता है? O पॉजिटिव होता है, तो ये गलत है। The blood group considered as the universal recipient, it is also rarest blood group in humans. Blood group considered as the universal recipient, that is AB negative, is rarest. Rarest कौन सा होता है? AB होता है, ठीक है। So next, the blood group having no antibodies against any of the antigens, these two are called universal donor. No, no antibodies मतलब क्या, दोनों antigens present, तो donor नहीं recipient होगा, तो वही गलत है। So universal recipient O negative, also the rarest blood group in the blood. Rarest mostly वही होता है शायद। So yeah, right option will be the C option, ठीक है। The blood group having all the possible antigens present in this two system is universal recipient. तो यहाँ पे डिस्क्राइब नहीं किया गया कि वो possible antigens present in two system is universal recipient. RH antigen है वहाँ पे प्रेजेंट, ठीक है, हैविंग ऑल द एंटीजन, मतलब RH antigen प्रेजेंट है तो वो RH पॉजिटिव होगा, तो वो यूनिवर्सल रिसिपिएंट नहीं कहा सकता, तो 36 का सी आएगा। The conducting part of the respiratory system is the part starting with trachea up to the terminal bronchioles. No, conducting system में क्या आता है? From the external nostrils to the terminal bronchioles, B option, theoretical MCQ. Select the select the correct event from the below that is most likely to occur during the three subphases of the interphase of the mitotic cycle. During the G1 phase, cell is metabolically active and replicates DNA. गलत है। During S phase, duplication of centrioles take place. जी हाँ, ये सही है, तो B option.
यहीं पे मिल गया तो आगे बढ़ते हैं, टाइम सेव करते हैं, ऑलरेडी बहुत टाइम हो चुका है। In bacterial cells the outermost layer of the cell envelopes can be either lamella और स्लाइम लेयर। ग्लाइकोकैलेक्स होता है, अ, या ग्लाइकोकैलेक्स होता है तो वो लैमेली भी फॉर्म करता है, स्लाइम लेयर भी फॉर्म करता है। सो बी ऑप्शन, ठीक है, outer most layer cell wall के बाहर का। Select the system that is not shown in Graves disease. Protrusion of eyes दिखाता है, एनलार्जमेंट थायराइड ग्लैंड होता है, वेट गेन नहीं होता है, वेट लॉस होता है, तो सी ऑप्शन। थ्योरेटिकल एमसीक्यू है इसलिए जल्दी सॉल्व कर रहा हूँ, एक छूट गया। या which of the following condition will inhibit decomposition. तो यहाँ पे देखो एरोबिक कंडीशन इनहिबिट नहीं करेंगे, हाई टेम्परेचर नहीं करेगा, मोस्टली मॉडरेट टेम्परेचर भी नहीं करेगा, लेकिन लो टेम्परेचर, ठीक है, ठंडे फ्रीज में क्यों रखते हैं हम, क्योंकि to prevent decomposition of the food, तो सी डी ऑप्शन जो है वो इनहिबिट करेगा। Which of the following is not exhibiting convergent evolution. तो ये क्या है, ऑस्ट्रेलियन मार्सुपियल्स दिए है विथ प्लासेंटल एनिमल्स। तो वुल्फ आपने डायग्राम अगर देखी होगी आपके बुक में एनसीईआरटी में दिया है, तो वुल्फ जो है यहाँ फर्स्ट ऑप्शन में जो दिया है उसका कन्वर्जेंट इवोल्यूशन जो है मोस्टली, अ, टैस्मानियन वुल्फ के साथ होता है, ठीक है, टैस्मानियन वुल्फ देखो शेर जैसा दिखता है, ठीक है, तो ये नंबर के साथ नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन फर्स्ट मिल गया मुझे, ठीक है। लीमर स्पॉटेड कैस्कस, ठीक है, कन्वर्जेंट मतलब क्या, अलग-अलग, अ, इसमें रहते हैं, जगह पे रहते हैं, लेकिन एक ही कैरेक्टर उनमें जनरेट होता है, ठीक है, और एक ही जो है वो कैरेक्टर देख सा इवॉल्व करते हैं, ठीक है, तो दैट इज कन्वर्जेंट इवोल्यूशन, अलग-अलग जगह में रहकर सिमिलर पैरेलल, पैरेलल इवोल्यूशन दिखाना। सो ये नंबर ने टास्मेनियन वुल्फ होना चाहिए वहाँ पे, तो इसलिए डायग्राम जो है एनसीईआरटी में देखा करो। Manu, Manu who is a worker in a dump yard, ठीक है, dump yard started experiencing nausea, vomiting, headache, loss of appetite for first few days. On careful history and examination, the doctor has come to conclude that he suffers from nickel poisoning, which is the most likely to cause poisoning. Nickel mostly radioactive use में, uh, radioactive materials में होता है, ठीक है, रेडियोएक्टिव मटेरियल्स कहता हूँ, इलेक्ट्रॉनिक्स मटेरियल्स में होता है, और इलेक्ट्रॉनिक्स मटेरियल्स को हम ई वेस्ट कहते हैं, तो उसी को मोस्टली वही जमा करते हैं लोग टू डिग्रेड, टू रिसाइकल करने के लिए। मेटल जमा करते हैं, तो उसी से उसको जो है पॉइजनिंग हुआ होगा, तो C option. Which of the following this option doesn't have a pair of disease caused by the organism of the same genus? Tuberculosis, leprosis. Tuberculosis किससे हो जाता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूब, अ, ट्यूबरक्लोसिस और लेप्रोसी माइकोबैक्टीरियम लेप्रे, तो दोनों माइकोबैक्टीरियम जीनस एक ही है। टिटेनस क्या होगा? क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी। फिर क्या फ्लूइड पॉइजनिंग क्या होगा? क्लॉस्ट्रीडियम बॉटुलियम, बॉटुलिनम, तो दोनों क्लॉस्ट्रीडियम जीनस सेम है। अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस क्या आएगा? ट्रिपानोसोमा गैम्बेजी। और फिर क्या है ये Chagas disease, Chagas disease I think ट्रिपैनोसोमा ही आता है उसका, ठीक है, ट्रिपैनोसोमा क्रूजी या ट्रिपैनोसोमा क्रूजी आएगा। फिर क्या एंथ्रेक्स एंड प्लेग, एंथ्रेक्स क्या होता है through the bacteria Bacillus anthracis. और प्लेग जो है किसके वजह से होता है, यार्सेनिया पेस्टिस, तो जीनस अलग है यहाँ पे, तो D option. Which of this statement about the decidua is a false. तो देखो डेसिडुआ क्या होता है, एक वॉल होती है जो कि एंडोमेट्रियम से बनी होती है, बहुत ही लार्ज वॉल होती है, तो उसमें जो है मोस्टली सेल्स होती है, ठीक है, uh, जो कि क्या होता है कि जब बच्चे का जन्म हो जाता है, पार्चुरेशन होता है, तो वो उसके साथ निकल जाती है, वेयर ऑफ होता है वो जो जो उसका जो लेयर होता है डेसिडुआ वॉल में, तो उसे हम डेसिडुअल सेल्स कहते हैं, ठीक है। तो उसका इसके बारे में दिखाया है, तो decidua cells are enlarged vacuolated endometrial cells filled with glycogen and lipids, जहाँ वहाँ पे म्यूकस ग्लैंड होती है तो उसमें फील्ड होता है, तो ये option is correct. Decidua partially refers to the part of the decidua which gives rise to maternal part. Decidua parietalis, ठीक है, जो बाहर का पार्ट होता है डेसिडुआ पैराइटलिस, ठीक है, तीन पार्ट होते हैं इसके, बेसालिस, कैप्सुलरिस, पैराइटलिस, ठीक है। बेसालिस क्या करता है, मैटरनल पार्ट जो है फॉर्म करता है। कैप्सुलरिस क्या करता है, वो एम्ब्रियो को ओवरलैप करने का काम करता है, और डेसिडुआ पैराइटलिस क्या करता है, यूटेराइन की कैविटी को लाइनिंग करने का काम करता है। तो यहाँ पे गलत कौन सा ये पूछा गया है, तो देखो पैराइटलिस फॉर्म नहीं करता है, कैसा क्या फॉर्म मैंने बेसिलस बेसिलिस फॉर्म करता है, decidua basalis. Red and white fibres कौन सा करेक्ट है ये पूछा गया है, इनकरेक्ट कौन सा पूछा गया है। मायोग्लोबिन कंटेंट रेड में ज़्यादा होता है, व्हाइट में कम होता है, सही बात है। सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम रेड में कम होता है, व्हाइट में ज़्यादा होता है, इसलिए वो एनारोबिक रेस्पिरेशन के लिए मोस्टली जाते हैं, एनर्जी कम होती है उसमें, तो B option. Then nucleus of mitochondria high होते हैं रेड में, सही बात है, कम होते हैं व्हाइट में, सही बात है। Types of respiration aerobic anaerobic, सही बात है, तो मोस्टली इसका आंसर जो आएगा C option, sorry B option, only B आएगा, A option. Observe the following block of the cheese which is produced in elemental Switzerland. The depression in cheese produced due to release of carbon dioxide by Propionibacterium shermanii. Use the tissue samples found at the crime scene. Forensic for the forensic investigator ran a DNA analysis with the four suspects and the results obtained are showing in the below image. Determine the suspect having highest probability of present in the crime present at the crime scene. देखो क्राइम सीन से कुछ सैंपल लिए गए, उसमें जो है फिंगरप्रिंटिंग लिया गया, तो डीएनए के बहुत सारे यूनिट जो है रिपीट फॉर्म हुए, ठीक है, और उससे हमें पहचानना है कि कौन सा है। तो मोस्टली सीआईडी वाला सवाल है यहाँ पे, तो जिससे ज़्यादा मैच हो रहा है ये फिंगरप्रिंटिंग उससे ज़्यादा होगा। तो ये देखो ये किससे मैच हो रहा है, ए से मैच हो रहा है, सी से मैच हो रहा है, तो बी बी और डी जो गले। फिर यहाँ पे ये देखो ये किससे मैच हो रहा है, सी से हो रहा है, लेकिन यहाँ पे बी और डी में भी हो रहा है। फिर यहाँ पे देखो ये किससे मैच हो रहा है, सी, तो ये सी से तो गारंटेड मैच हो रहा है, डी भी गारंटेड मैच हो रहा है, ये भी गारंटेड मैच हो रहा है, तो यहाँ पे सारे जो है मैच हो रहे हैं टू द सी, तो सी ही वहाँ पे क्राइम सीन पे होगा। So C option. The placentation carnation flower is correctly displayed. Carnation flower मतलब क्या होता है, कौन सा फ्लावर होता है कार्नेशन फ्लावर? मतलब डायंथस। डायंथस एंड प्रिमरोज में कौन सा प्लासेंटेशन मिलता है? That is axile placentation, B option. Which of the following canals are correctly match with the organs they are located in? Central canal, vertebral column, जी नहीं, न्यूरल कैलम होती है वर्टिब्रल कॉलम में और उसमें स्पाइनल कॉर्ड होता है और स्पाइनल कॉर्ड में सेंट्रल कैलम होती है, तो पहले तो यहीं पे कट गए। कैनल ऑफ स्केलेमन आई, जी हाँ, सिलियरी बॉडी और स्क्लेरा के बीच में जो है ये स्ट्रक्चर जो है फॉर्म हुआ है, canal of Schlemm. Semi circular canal ear, तो ये सही बात है, तो यहाँ पे सही क्या लग रहा है मुझे? थ्री एंड फोर, बाकी दो तो करेक्ट है, इनकरेक्ट है। फिर से एक बार ये ग्राफ आया है, यानी कि रेगुलेटर कन्फर्मस से फिर से क्वेश्चन आया है, तो ये लेकिन इस बार यहाँ पे रेगुलेटर कन्फर्मस नहीं दिया या पार्शियल रेगुलेटर नहीं दिया, यहाँ पे एग्जांपल दिए। तो one two three again similar graph as like in NCERT, और यहाँ पे एबीसी और ग्रुप के नाम दिए, मतलब कि यहाँ पे क्रिमिनल सॉरी एनिमल किंगडम और uh, ये हमारा दूसरा जो चैप्टर है स्पीसीज का वो कंबाइन किया गया है। तो ये देखो यहाँ पे ए जो है मोस्टली हिप्पोकैम्पस होना चाहिए, जो कि अपना मेंटेन जो है इंटरनल एनवायरनमेंट नहीं करता, वो अपना वैसा ही रहता है। तो वन हिप्पोकैम्पस, सेकंड जो है पिस्टिकुला दैट इज बर्ड्स, और तीसरा जो है मोस्टली दैट इज बी जो है वो मोस्टली क्या होगा, सॉरी तीसरा अलग है, तो बी क्या होगा मोस्टली दो नंबर का क्या होगा, जैसे कि मैंने कहा था पिस्टिकुला बर्ड्स में और मैमल्स में क्या एबिलिटी होती है of homeostasis to maintaining internal environment constant irrespective of external environment. तो यहाँ पे पिस्टिकुला यानी कि पैरेट में होगा। देन स्पर्मेटोफिलस, स्पर्मेटोफिलस जो है मोस्टली ये जो है ग्राउंड स्क्विरल इसे कहते हैं, ठीक है। ग्राउंड स्क्विरल जो है वो यहाँ पे जो है पार्शियली रेगुलेटर का काम करती है, ठीक है। मतलब क्या, जब टेम्परेचर ठंडा होता है तो ये हीट बढ़ाती है बॉडी की, और लेकिन एक बार टेम्परेचर पहुंच गया तो ये कांस्टेंट रहती है, तो इसलिए पार्शियल रेगुलेटर। ओके, चार्जिंग कम हो रही है। सो राइट ऑप्शन विल बी क्या आएगा इसका, D option. Read the given statements given below and identify the wrong one, ठीक है। एक मिनट में ब्राइटनेस बढ़ाता हूँ।
So write given statements carefully and identify the wrong one. All the plants have PGA as the first product of CO2 fixation. All the plants कहाँ C3 में अलग होता है PGA, C4 में OA होता है, तो यही पे ऑप्शन मिल गया, आगे बढ़ते हैं, टाइम पास नहीं करेंगे, बहुत देर हो चुकी है ऑलरेडी। थ्री पी प्लांट्स, फिर से एक बार अभी time consume MCQ. The three plants P Q R having inflated green pods are allowed to grow under the natural conditions, ठीक है, inflated green pods. Hundred seed, thousand seeds from each plant were collected. There were shown to see the properties of the progenies. The following were, P क्या होगा, P क्या आया thousand inflated green, B Q में क्या दिया है टू फोर्टी, टू उसमें से टू फोर्टी आए ग्रीन, सेवन फिफ्टी आए आए इन्फ्लेटेड, और तीसरे में टू फोर्टी वन आए इन्फ्लेटेड और टू फिफ्टी नाइन। तो पी यहाँ पे जीनोटाइप पहचानना है हमें क्या होगा। तो देखो यहाँ पे हमें दिया क्या गया है, इन्फ्लेटेड पॉट्स विद ग्रीन, तो वो क्या है, डोमिनेंट है। तो फिनोटाइप दिया गया है, जीनोटाइप नहीं दिया गया है, तो वो एक तो डोमिनेंट हो सकता है प्योरली, नहीं तो फिर ये क्या हो सकता है, रिसेसिव हो सकता है। तो अभी इसके जीनोटाइप्स क्या क्या आएंगे, इन्फ्लेटेड है तो मतलब कैपिटल आई कैपिटल आई, फिर अगर डोमिनेंट है वो ग्रोथ में, पॉट्स में, सॉरी डोमिनेंट ग्रोथ में बोल रहा हूँ, पॉट्स में डोमिनेंट है तो क्या आएगा, कैपिटल जी कैपिटल जी, तो capital I capital G capital G पहला जो हो जाएगा इसका फॉर्म जीनोटाइप हो सकता है। फिर दूसरा क्या हो सकता है, capital I capital I capital G small G. तीसरा क्या हो सकता है इसका genotype, capital I capital I capital G small G, और फिर कैपिटल आई कैपिटल आई, ठीक है, तो small G capital G small G, यही चार टाइप के जो है मोस्टली इसके फॉर्म होंगे, ये फिनोटाइप्स हो सकती है, ठीक है, चार टाइप्स के अलग अलग, सॉरी चौथा कौन सा बोला मैंने, capital I small I capital G small G, ठीक है, ये चौथा है। तो यहाँ पे कर रहा हूँ और साइमल्टेनियसली बोल रहा हूँ तो थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा है। तो देखो ये चार में से कोई भी हो सकता है, तो अभी हमें ये चार में से कौन से तीन है ये पहचानने हैं, ठीक है। तो पहला अगर हम लेते हैं दोनों कैपिटल, इनका एफ वन हाइब्रिडाइजेशन किया गया तब ये आया, तो capital I capital I capital G capital G होगा, तो उसका रेशियो ले लेते हैं, तो क्या होगा, उसके गैमेट्स होंगे आई जी आई जी, ठीक है, दोनों गैमेट है तो दोनों डोमिनेंट है तो वो प्रोजेनी भी डोमिनेंट आने वाली है। तो सारे कौन से होंगे, इन्फ्लेटेड ग्रीन, तो पी देखो अभी थाउजेंड के थाउजेंड इन्फ्लेटेड ग्रीन है, तो पी का क्या आएगा, capital I capital I small capital G capital G, जो कि हमें ए और ए और सी में दिया है। तो यहाँ पे बी और बी और डी जो है एलिमिनेट हो गए, हमें जो है सिर्फ अभी क्या फाइंड आउट करना है बी के लिए। तो यहाँ पे अगर दूसरा रहा इसका कोई, जीनोटाइप, यानी कि अगर हम देखें capital I small I capital G small G, जैसा कि हमने दूसरा लिया था capital I small I capital G small capital G. अभी इसका गैमेट्स क्या आएंगे, capital I capital G small I capital G, फिर से एक बार capital I capital I capital G, फिर से एक बार स्मॉल आई कैपिटल जी। अब अगर इनका क्रॉस करेंगे तो अभी देखो चार टाइप यहाँ पे बनेंगे, capital I capital I G G capital dihybrid ratio लेंगे तो ठीक है, गैमेट्स फॉर्म करके capital I capital I capital G capital G capital I small I capital G capital G capital I small I small I capital G capital G. ये रेशो कितना आया देखो यहाँ पे दो capital G capital I capital I capital G capital G और एक जो है यहाँ पे रिसेसिव आ गया है, that is small I small I small I capital G capital G, मतलब इन्फ्लेटेड, मतलब येलो इन्फ्लेटेड आया है वो। तो यहाँ पे फिनोटाइपिकली हमें रेशो कंसिडर करना है, तो यहाँ पे तीन फिनोटाइपिकली क्या आए हैं, ग्रीन और इन्फ्लेटेड, और बाकी एक ही जो आया है यहाँ पे वो क्या आया है, that is inflated and yellow. तो यहाँ पे देखो बी ऑप्शन क्यू का क्या आना चाहिए, capital I small I capital G capital G, so that is in a C option. तो यही इसका आंसर होने वाला है। तीसरा भी आप ऐसे कर सकते हो, ठीक है, जो तीन दोनों अभी बाकी है उसे क्रॉस करके देख सकते हो और आपका आंसर जो है आ जाएगा मोस्टली आपको, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे ये क्यों भी बोला है मैंने, क्योंकि यहाँ पे सेकंड में देखो कितने में से ratio one is to two is to one आया, मतलब क्या थ्री इज टू वन आया है, ठीक है, मतलब क्या थाउजेंड का तीन गुना जो होगा वो I capital I small I capital G capital G होगा, और एक हिस्सा होगा जो किसका होगा, स्मॉल आई स्मॉल है नहीं capital I capital small I small I capital G capital G का होगा। तो इसलिए जो है अगर थाउजेंड का आप लेते हो तो वो कितना आता है, that is seven fifty eight के आसपास, एग्जैक्ट नहीं आता है, टू फोर्टी के आसपास, टू फोर्टी के आसपास क्या आता है, रिसेसिव आता है। तो इसलिए इसका ऑप्शन होगा सी ऑप्शन। बहुत टाइम कंज्यूमिंग एमसीक्यूज है आज के। During the development of helobial endosperm क्या होता है, फर्स्ट न्यूक्लियर डिवीजन होता है, ठीक है, प्राइमरी एंडोस्पर्म का, जो कि फॉलो किया जाता है बाय अनइक्वल साइटोप्लाज्मिक डिवीजन, और जो क्या होता है विद the larger cell जो है किधर जाती है, टूवर्ड्स द माइक्रोपाइल, जो कि अभी डी ऑप्शन में दिया है। Given a photograph of recently extinct animals identify, तो अभी ये हमने देखा था, देखा था नहीं, वो अलग था। सो, uh, देखो यहाँ पे ये कौन सा है, अगर आपको ध्यान में नहीं रहा है, हालांकि NCERT में मार्सुपियल और प्लासेंटल के डायग्राम दिए इसमें होगा ये तो, लेकिन आपको पहचान नहीं आ रही तो आपको एलिमिनेशन मेथड यूज करना है। देखो डोडो जो है बर्ड है, ठीक है, डोडो बर्ड है, क्वागा जो है जिराफ की स्पीसीज है, तो ये भी गलत है। स्टीलर सी काउ जो है फिश टाइप का प्रकार है, तो पानी में रहता है, तो ये भी गलत है। तो ऑप्शन क्या बचने वाला है, थाइलिसिन ऑस्ट्रेलिया। तो इस मेथड से भी आप ऐसे एमसीक्यू जो है सॉल्व कर सकते हो। Which statement from the below is correct regarding the five kingdom system of classification? Kingdom Protista has brought together Chlamydomonas and Chlorella with the Paramecium and Amoeba. जी हाँ, सही बात है। रिसेंट NCERT में यही जो है कुछ बदलाव हुए हैं, उसमें से ये आता है एक किंगडम प्रोटिस्टा में अभी क्लैमिडोमोनास और क्लोरेला भी है, ठीक है। इस साल के neet में पूछे जाने की बहुत संबंध है, संभावना है इसकी। Which of this options correctly represent functions of this all layers? फिर से एक बार लेंगे MCQ. Enable <clears throat> enable transfer group of H transferase ligase isomerase ligase. तो ट्रांसफरेज क्या करता है, ट्रांसफर ग्रुप करता है अदर देन एच, सही बात है। लाइगेज लिंकिंग करता है, सही बात है। आइसोमरेज क्या करता है, interconversion of molecules for similar optical geometrical position, सही बात है। लाइसेस क्या करता है, removes group by process of other than hydrolysis. तो हाइड्रोलिसिस होता है कि नहीं होता है, थोड़ा कंफ्यूज हूं मैं। लाइज, लाइज में नहीं होता है I think, जो है लाइज में विदाउट हाइड्रोलिसिस जो है ब्रेकडाउन होता है। या सो राइट ऑप्शन भी यही होगा, पहले इसमें आ गया, ठीक है। किधर क्लिक करना है, इधर करना है, okay. Next, during the electrophoresis digested DNA and DNA fragment closest to cathode is, cathode मतलब क्या, निगेटिवली चार्ज होता है, एनोड पॉजिटिवली चार्ज होता है, तो जो फास्ट और हल्के होते हैं वो जल्दी के जल्दी एनोड के पास पहुंच जाते हैं, और जो हैवी होती है तो वो कैथोड के पास पहुंच जाते हैं। तो that is heaviest and negatively charge, DNA होगा ना, तो डीएनए नेगेटिवली चार्ज होता है, तो C option. As compared to the other cells in the human mammalian testis, Leydig cells will have more amount of smooth endoplasmic reticulum, क्योंकि वो क्या सिक्रेट करती है, एंड्रोजन, स्टेरॉइड है, स्टेरॉइड सिक्रेट कौन करता है, smooth endoplasmic reticulum. Each of these options has a pair of diseases. Which option has one of these diseases caused due to the hypersecretion of hormone which is other in caused due to hyposecretion of some other hormone which is doesn't have kind of pair. मतलब क्या, एक ही हार्मोन दिया है, उसके ज़्यादा और कम होने के यहाँ पे पेयर्स दिए। तो एक्रोमेगली ग्रोथ हार्मोन होता है, ज़्यादा होता है तो वो एक्रोमेगली होता है, कम होता है ग्रोथ हार्मोन तो ड्वार्फिज्म होता है। मैक्सोडेमा ज़्यादा हुआ क्या, थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन तो होता है, सॉरी कम हुआ तो होता है, और ज़्यादा हुआ तो क्या होता है, थायरोटॉक्सिकोसिस। हाइपोग्लाइसेमिया और हाइपरग्लाइसेमिया इंसुलिन होने और ना होने की वजह से होती है। टिटेनस एंड टिटनी, टिटेनस क्यों होता है, mostly the deficiency of calcium, muscle tetany होता है, ठीक है। पैराथॉर्मोन और टिटेनी जो होता है ये बैक्टीरियल डिसीज है, माइक्रोस्ट्रीडियम टिटेनी बैक्टीरियम की वजह से होता है, तो यहाँ पे D option is correct. Which one of the following is represent pyramid of biomass? तो टी फोर सबसे ऊपर इन्वर्टेड होता है बायोमास का एक्वेटिक पिरामिड, हमेशा ध्यान में रखना एक्वेटिक पिरामिड बायोमास का, सॉरी हाँ period of sorry aquatic period biomass का इन प्लांट स्पीसीज कैसा होता है, इन्वर्टेड होता है। सो यहाँ पे four T four three three two two one ऐसा डी में दिया है, किधर है four option. Which of the following statement is correct about the evolution of dinosaurs? तो ये ना फिर से एक बार डायग्राम के ऊपर क्वेश्चन दिया है, तो आपके एनसीईआरटी में इवोल्यूशन चैप्टर में डायग्राम दिए है ना डायनासोर्स की कलरफुल, वो एक बार देख लीजिएगा। उसमें जो है ट्राइनोसोरस जो है वो इवॉल्व हुआ है मोस्टली फ्रॉम ब्रैकियोसोरस, ठीक है। So D option theoretical MCQ है। Which of the, क्योंकि वो वेजिटेरियन है, सबसे बड़े थे, उसके बाद उसके टी रेक्स ने आके उसके ऊपर हमला हमला जो करना कर दिया, ठीक है, चालू कर दिया था। Which of this symptoms is caused by the entry of sporozoites? Oedema, thickening of skin, नहीं ये फिलारियस में होता है। Characteristic feature of causing feeling of cold, chills, rigor followed by increasing temperature, finally causing the profuse sweating, that is the feature of malaria. ठीक है, so C option, B option. Select the part which female reproductive system that homologous penis to male, that is clitoris is homologous to penis. Consider events of DNA replication and translocation are listed below. Identify the contribution that is incorrect. गलत कौन सा है ये पूछा है। Adrenal pairs with thymine transcription में हेल्प करती है, जी हाँ। रिप्लिकेशन में हेल्प नहीं करती, हाँ करती है। Adenine pairs with thymine, AT AT DNA replication में होता है, थाइमिन नहीं होता है। देखो, और यूरासिल एसी कहाँ पे होता है, थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया था क्योंकि थक गया यार, पानी पीना <clears throat> चाहिए मुझे शायद, लेकिन अभी जाऊंगा तो उसके बहुत टाइम हो जाएगा। यूरासिल जो है ट्रांसक्रिप्शन में होता है, ठीक है। डीएनए रेप्लिकेशन यूरासिल नहीं होता है, वहाँ पे थाइमिन होता है, तो एडेनाइन थाइमिन के साथ फर्स्ट वाले में सही होगा, ठीक है। और यूरेनिल यूरासिल एडेन के साथ जहाँ पे दिख रहा है तो वहाँ पे सही होगा। Both polynucleotide chains are act as a template, both किसमें, ट्रांसले-, ट्रांसलेशन में नहीं होता है, बोथ एक ही आता है। बोथ में कहाँ पे रेप्लिकेशन में होता है, ठीक है, टेम्पलेट स्ट्रैंड जैसा एक्ट करना। और the original DNA molecule is change after the process, transcription में ओरिजिनल डीएनए मॉलिक्यूल चेंज नहीं होता है, ठीक है, और रेप्लिकेशन में चेंज होता है, ठीक है, क्योंकि सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन है, half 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 fifty percent. तो यहाँ पे फोर जो है गलत है। Uh, which of the following correctly, uh, depicts the aestivation petals in cotton? Cotton में ट्विस्टेड होता है या इम्ब्रिकेट होता है? आई थिंक ट्विस्टेड होता है, या ट्विस्टेड होता है तो किधर है twisted? D option. Match the following names correctly, ठीक है। एफ डब्ल्यू वेंट, यहाँ पे पहला जो गया ना मेरे नज़र एफ डब्ल्यू वेंट पे गया, और उसने क्या किया था, आइसोलेट किया था auxin from the coleoptile tips of oat. तो सी का वन किसमें है देखो, जल्द से निपटा लो, बी ऑप्शन। चलो मिल गया, बहुत टाइम हो गया है, चलो आगे बढ़ते हैं। Which of the following group of organism belong to Phaeophyceae? Ectocarpus, Dictyota, Fucus, Sargassum. जी हाँ, ये सारे जो है मोस्टली होते हैं। पहले इसमें आंसर मिल गया, ठीक है। तो आपको अगर आपको ये ऐसे SHORT Tricks ऐसे में प्रॉब्लम हो रहा है तो यहाँ पे मैंने ना प्लांट किंगडम की SHORT Tricks बनाई है। SHORT Tricks प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया होगा तो वो देख लेना, सारे आपको याद रह जाएंगे इसके SHORT Tricks। मैं अभी नहीं बताते बैठूंगा क्योंकि टाइम नहीं है। अ, Raj having genotype capital A small a capital B capital B capital C small c for the skin color, marries Simran having genotype capital A capital A small b small b capital C small c for skin color. What is the chance they have child whose skin color doesn't match with Raj और सिमरन? देखो यहाँ पे आ, थोड़ा सा लेंदी एमसी को फिर एक बार इन्होंने डाला है। स्किन कलर पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस है, और जितने ज़्यादा डोमिनेंट होंगे उतना कलर डोमिनेंट एलील्स होंगे उतना ज़्यादा कलर डार्क होगा, जितने कम डोमिनेंट होंगे उतना ज़्यादा कलर फेयर होगा। तो यहाँ पे डोमिनेंट किस में ज़्यादा है, सिमरन और राज। यहाँ पे दो या क्या डी डी एल जे डाल दिया इन्होंने, या कोई मिल गया, ठीक है, को, कोई भी हो, कोई मिल गया नहीं क्या, कुछ कुछ होता है। चलो टाइम पास नहीं। Capital A small a capital B capital B small c, तो दोनों में जो है सिमिलर टाइप का दिया है, ठीक है, ठीक है, दोनों डोमिनेंट, ठीक है, सिमिलर टाइप दिया है यहाँ पे। नहीं, यहाँ पे राज में देखो कैपिटल ए प्रेजेंट है, कैपिटल बी कैपिटल बी है, कैपिटल सी है, तो कितना है, चार है। और यहाँ पे देखो तीन ही है, तो यहाँ पे राज ज़्यादा थोड़ा सा डार्क होगा और सिमरन जो है कम डार्क होगी, ठीक है, ऐसे पहचानना है। अब इनके हमें गैमेट्स निकालने होंगे, तीन तीन के पेयर में गैमेट्स आएंगे क्योंकि थ्री एलील्स है, तो गैमेट्स यहाँ पे कैसे निकालोगे, हर एक का एक एक लेना है। राज का लिखो गैमेट्स निकालने तो ए कैपिटल ए इसके साथ एक कैपिटल बी के साथ, फिर एक कैपिटल सी का, ये पहला गैमेट। फिर कैपिटल ए ये दूसरे बी वाले के साथ, फिर छोटे सी वाले के साथ, वो दूसरा गैमेट। फिर स्मॉल ए ये कैपिटल बी के साथ, कैपिटल सी के साथ, ठीक है। फिर स्मॉल ए ये कैपिटल बी के साथ, स्मॉल सी के साथ, ठीक है। ये हो गया चार गैमेट्स मेल के, और फीमेल के भी सिमिलरली फॉर्म करने आपको। ये मोस्टली दो ही टाइप के गैमेट फॉर्म करेगी क्योंकि ज़्यादा डोमिनेंट नहीं इसमें। कैपिटल ए, ठीक है, फिर स्मॉल बी कैपिटल सी, फिर कैपिटल ए दूसरा स्मॉल बी स्मॉल सी, ठीक है। पहले तो ये दो टाइप के हो गए। अब इनको क्या कराना है, फिर मतलब रिपीट होता है, फिर से वही फॉर्म करता है वो, ठीक है। Capital A small B small C, दो टाइप दो बार फॉर्म करता है वो। तो यहाँ पे क्या करना है, तो अभी इनका क्रॉस कराना है हमें, ठीक है। दो टाइप के किसने किसमें मिले अभी ज़्यादा, दो टाइप के किसमें मिले, सिमरन में मिले कैपिटल ए स्मॉल बी। अभी जैसे हम डायब्रिड रेशो लेते हैं वैसा डायब्रिड रेशो लेना है। Capital A small B capital C, फिर capital capital A small B small C. यहाँ पे कॉलम में एक लिख रहा हूँ और ऊपर हॉरिजॉन्टल रो में सारे राज के यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। क्या क्या genotypes, capital A capital B capital C capital A capital B small C small A capital B capital C small A capital B small C. अभी इनके देखो क्रॉस लो, ठीक है, मैं क्रॉस ले रहा हूँ हर एक के। तो पहला क्या आएगा, capital A capital A capital B small B capital C capital C. फिर वैसा ही सिमिलरली वैसा आएगा। सारे क्रॉस ले रहा हूँ मैं, ठीक है, बताते नहीं बैठूंगा, सिर्फ आपको अभी आंसर बताऊंगा। अगर आप चाहते हैं मैं ऐसे सॉल्व करूँ इसे अलग से तो नीचे मुझे बताओ कमेंट में, मैं आपको इसका अलग से सोल्यूशन जो है जैसे मैं सॉल्व कर रहा हूँ यहाँ पे पेपर पे, वो पेपर दे दूंगा, ठीक है, या फिर सॉल्व करके बता दूंगा। तो देखो यहाँ पे हमें लगभग एट कॉम्बिनेशंस मिलते हैं, दो इसके गैमेट्स और चार इसके, ठीक है। तो एट गैमेट्स मिलते हैं, एट सॉरी एट प्रोजेनीज मिलती है टोटल। और हमें क्या पूछा गया है, what is the chance that they have a child whose skin colour doesn't match with either Raj और सिमरन, ठीक है। मतलब सबसे ज़्यादा जीनोटाइप होगा उसमें, या फिर ज़्यादा डोमिनेट होगा या फिर कम डोमिनेट होगा। तो यहाँ पे देखो एक कॉम्बिनेशन आया है, that is capital A capital A capital B small B capital C capital C, मतलब कितना डोमिनेंट है यहाँ पे देखो, एक दो तीन चार पाँच डोमिनेंट है, मतलब राज के सी भी डार्क होगा एक, और दूसरा एक आया यहाँ पे देखो capital A small A capital B small B small C small C, ठीक है, तीन है, तीन है क्या, कैपिटल तीन है डोमिनेंट, मतलब कि आप बीच में का आने वाला है। तो ये दोनों राज और सिमरन से ये दोनों जो है मोस्टली मैच नहीं करते, ठीक है, स्किन टोन जो है तो दोनों के मैच नहीं करते, दो कॉम्बिनेशन ऐसे आए हैं। तो अभी इसका परसेंटेज निकलना है, तो टोटल कितना आया, eight two by eight one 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 two two ज़ार वन टू फोर ज़ार एट वन बाय फोर, यानी कि twenty five percent, point twenty five आता है, इंटू हंड्रेड करेंगे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो सी ऑप्शन आएगा इसका। Which of the following statement is incorrect reading diaphragm, cervical cap and vaults? These prevent contraception by blocking the entry of sperms through the cervix. जी हाँ। These are made up of rubber that are inserted into the female reproductive tract to cover the cervix during coitus. जी हाँ। This provide additional benefit of the protecting the user from contracting STDs and AIDS. Additional ये नहीं बेनिफिट देते, अगर हम कॉन्डम्स यूज़ करेंगे तो मोस्टली एडिशनल हो जाएगा, ठीक है। दे आर रीयूजेबल, जहाँ दे आर रीयूजेबल, तो सी ऑप्शन मोस्टली ये यहाँ पे एडिशनल बेनिफिट नहीं दे रहा है ये। Which of the following reaction requires enzyme pyruvate dehydrogenase? That is pyruvate to acetyl coenzyme A, theoretical MCQ. In which of the following plant uh, seed setting is assured even in the absence of pollinating agent? Salvia, fig, common, common, common pansy. Cleistogamous flower होते हैं ना, कॉमन पैंसी मतलब अपना वो क्या होता है उसका नाम, वायोला, उसमें क्लिस्टोगैमस कंडीशन होता है, वहीं पे वही फ्लावर होते हैं, ठीक है, ऑटोगैमी होता है। The Indian Agriculture Research Institute, New Delhi has released several vegetable crops that rich in vitamins and minerals. Okay. Which of the following vegetables not correctly grouped? Tomato, vitamin A, no. वहाँ पे देखो विटामिन ए वाला कौन सा दिया था, थ्योरेटिकल एमसीक्यू है, कैरेट, स्पिनच, पंपकिन, ठीक है, कैरेट, स्पिनच, पंपकिन यही दिया था या, तो उसमें टोमेटो नहीं है, तो यही पे ऑप्शन मिल गया हमें। आगे बढ़ते हैं, टाइम पास नहीं। Observe the pedigree symbol, symbol देखो ऐसा जो अगर ये कनेक्शन बन रहा है ना, तो इसका आंसर क्या होता है पेडिग्री चार्ट में, मोनोजाइगोटिक ट्विंस, ठीक है, क्योंकि ये दोनों यहाँ पे अटैच है ना, तो ये मोनोजाइगोटिक ट्विंस बनाते हैं, सेम मटेरियल दिखाते हैं, जेनेटिक मटेरियल। अगर ये लाइन नहीं होती और ये दोनों ऐसे कनेक्टेड होते हैं और दोनों एक ही जेंडर के हैं तो वो डायजाइगोटिक होता है, लेकिन यहाँ पे दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है ना ऐसे, तो ये मोनोजाइगोटिक होगा, मोनोजाइगोटिक ट्विंस होंगे, ये option. Select the incorrect statement with respect to cartilage. The intercellular material of cartilage is solid and pliable. जी हाँ। The resist compression. जी हाँ। All the cartilage in vertebrate embryo are replaced by bone. No, all नहीं होते, थोड़े ही होते हैं, ठीक है, थोड़े नहीं, मोस्ट ऑफ द होते हैं, थोड़े उसमें बचते हैं, इंटरवर्टिब्रल डिस्क में होता है ना cartilage. Which of the following describes the position of micropyle and chalaza?
In orthotropous pole. Orthotropous मतलब एकदम स्ट्रेट होता है, पूरा ऐसा ओपन होता है, इरेक्ट स्ट्रक्चर होता है उसका। Straight line of the funicles, जी हाँ इरेक्ट स्ट्रक्चर होता है ना ऑर्थोट्रोपस पूरा, ये ऑप्शन स्ट्रेट होगी, सब साइड स्ट्रेट लाइन में होंगे। Select the correct option. Chrysophytes, slime नहीं, उसमें डायनोफ्लैजेट्स आते हैं, डेसिमेट्स आते हैं, ये गलत है। रेड डायनोफ्लैजेट्स गानियोलक्स, जी हाँ ये सही है, बी ऑप्शन। आगे बढ़ते हैं, टाइम नहीं है। Which of the following is correct about P B R three twenty two? O R I, it's original restriction endonuclease, no it's क्या होता है O R I? Original replication site होता है, ओरिजिन ऑफ रिप्लिकेशन होता है, तो ये गलत है। ROP codes for protein that helps in replication, जी हाँ ये सही है, यही भी आंसर मिल गया। मैं आगे बढ़ता हूँ, टाइम वेस्ट नहीं करना है। Which of the following conclusions about the flower can't be deduced just by observing floral diagram? Cannot be deduced, पता नहीं कर सकते हम फ्लोरल डायग्राम से। एपीपेटालस बता सकते हैं, petal show contracted aestivation, contracted नहीं बता सकते। फ्लावर हैज एपिगाइनस ये बता सकते हैं, एक्टिनोमॉर्फिक भी डायग्राम से बता सकते हैं, तो यहाँ पे ये जो है नहीं बता सकते एस्टिवेशन, एस्टिवेशन कैसे बताएंगे? Which of this algae have a haplodiplontic life cycle? Okay, so यहाँ पे ये अलगा दिया है, ओके ये वॉलवॉक्स अलगी है, अलगीज है सब मोस्टली आपका। ये फ्यूकस है, ठीक है, डायग्राम याद कर रहा हूँ मैं अभी। हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, तो हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल मोस्टली अलगा में हैप्लो हैप्लोन्टिक होता है ना, तो हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल यहाँ पे देखा जाए तो, लेकिन यहाँ पे जो अलगा में ये कौन सा पॉलीसेफोनिया, पॉलीसेफोनिया जो होता है ना उसमें डिप्लॉन्टिक होता है मोस्टली, पॉलीसेफोनिया और केल्प्स में, एक्टोकार्पस में भी होता है हैप्लोडिप्लॉन्टिक। तो यहाँ पे देखो ये फ्यूकस है, ये चारा, ये पॉलीसिफोना जैसे लग रहा है मेरे को। डी तो वॉलवॉक्स है, ये तो समझ में आता है, इसका एक यूनिक डायग्राम है, वॉलवॉक्स तो हैप्लो हैप्लोन्टिक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, सी ऑप्शन, जी हाँ। Read the statements about ethylene given below and select the statement that are correct. Ethylene is a simple gaseous PGR. Ethylene breaks seed and bud dormancy, जी हाँ। Ethylene used to initiate flowering, जी हाँ। Ethylene promotes root and root hair, जी हाँ। A B C D सारे सारे करेक्ट है। How many of the following diseases shows inheritance pattern similar to Mendelian factors? ये कल भी पूछा गया था क्वेश्चन। मेंडेलियन मतलब कि ऑटोसोमल, अभी सारे डिसीज यहाँ पे हमें, तो हम क्या करते, सिस्टिक फाइब्रोसिस, क्लाइनफेल्टर तो क्रोमोसोमल है, ये निकाल दो। सिस्टिक है उसमें, हीमोफीलिया है, डाउन सिंड्रोम क्रोमोसोमल है, निकाल दो। सिकल सेल है, कलर ब्लाइंडनेस है, टर्नर सिंड्रोम उसमें से निकाल दो, तीन निकल गए, थैलेसीमिया है, फिनाइल कीटोन्यूरिया, ठीक है। मतलब यहाँ पे मेंडेलियन फैक्टर पैटर्न सिमिलर मतलब क्या अभी कैसा होना चाहिए, वो ऑटोसोमल होना चाहिए। ऑटोसोमल कौन कौन से इसमें अभी, haemophilia, colour blindness, cystic fibrosis, sickle cell anaemia, thalassaemia, phenylketonuria, तीन छोड़ के टर्नर सिंड्रोम, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, ठीक है, और किधर है डाउन सिंड्रोम, तीन। कितना होता है फिर, एक दो तीन चार पाँच छः, छः, सी ऑप्शन। ये क्या है, बल्बिल है, बल्बिल ऑफ आगे हो, C option. The following strip is Mala D oral contraceptive pills, which of the statement is true? Okay, this is Mala D. तो माला डी में क्या होता है ना, 21 डेज की ये पिल होती है, ठीक है, उसमें 7 डेज जो है गैप होता है। ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है ये गोलियां नहीं लेनी होती है, तो तब मेंसेस होता है तो वहाँ पे आयरन की गोलियाँ, ये जो ब्लैक स्ट्रिप में दी है ना, तो ये आयरन की गोलियाँ खानी होती है 7 डेज के जो मेंस्ट्रुअल फ्लो होता है उसमें, ठीक है। तो वो आयरन की कमी जो उनमें होती है तो वो, वो भर के निकलती है उस गोली में से, ठीक है। तो सो डार्क, और बाकी इसमें एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन आपको मिल जाएगा। So white tablets don't contain, नहीं उसमें होता है एस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन, एस्ट्रोडायल और वो होता है उसमें, डार्क में नहीं होता, उसमें फेरस होता है, ठीक है। सो दिस इज ट्रू। ये फर्स्ट डे ऑफ मेंस्ट्रुएशन नहीं, नहीं लिया जाता व्हाइट टैबलेट, ठीक है, आफ्टर 7 डेज लिया जाता है। 1 वीक आफ्टर नहीं, मेंस्ट्रुएशन स्टार्ट होने के बाद ही डार्क लिया जाता है, तो बी ऑप्शन इसका सही है। For the entry into the respiratory pathway fatty acid must be converted into acetyl coenzyme A. The angiosperm male plant having 24 chromosomes, it is pollen mother cell is crossed with the female plant having 24 chromosomes, its root cells. दोनों डिप्लॉइड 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 कंडीशन है। The number of chromosome in embryo and endosperm. Embryo diploid होता है तो उसमें 24 होंगे, एंडोस्पर्म ट्रिप्लॉइड होता है, मतलब हैप्लॉइड के यहाँ पे 12 होगा, तो ट्रिप्लॉइड का क्या होता है 12 इंटू 3 36, तो 24 इंटू 36, 24 एंड 36, डी ऑप्शन।
Cockroach has a type of insect has an organ breaking down food particles is called as gizzard. Read the following statement regarding the organisms. How many of the statements are incorrect? As we grow from higher species to the kingdom, the number of common characteristics goes on increasing. Increasing नहीं decrease हो जाते हैं, तो ये गलत है। Lower the taxa, more are the characteristics that are members within a taxa share. तो lower the taxa, more the characteristics, तो ये सही है। Lower the category, greater the difficulty of the determining the relationship of the other taxa. नहीं, lower, higher the category, greater difficulty होता है, तो ये गलत है। All the organisms including those in the plants and animal kingdom have subspecies is the lowest obligate category. Lowest obligate category क्या होता है? Species, तो ये भी गलत है। तो तीन गलत है, थ्री, एक सही है। Which of the following statement about the transport in plants is incorrect? The direction of the movement in phloem can be upwards and downwards, bidirectional. जी हाँ। Phloem size is mainly water and sucrose, but the sucrose, other sucrose, hormones, amino acids are also transported to the phloem. जी हाँ, सही बात है। Xylem transports only inorganic nutrients with the while the phloem transport only organic. ये, ये तो नहीं कह सकते हम, इनऑर्गेनिक वही करता है या फिर organic. No, I don't think so ये होगा। Chief sinks for the minerals elements are growing regions of the plant such as apical, lateral meristems, younger leaves, developing flower and storage organs. तो सी जो है मुझे इनकरेक्ट लग रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं होता है कि only inorganic and organic. Xylem water करता है लेकिन उसमें ऑर्गेनिक कंटेंट थोड़ा बहुत होगा ही। फ्लोएम ऑर्गेनिक करता है लेकिन इनऑर्गेनिक तो उसमें थोड़ा बहुत होगा ही, प्लांट है वो, तो I don't think that will be correct. हम ऐसे जस्टिफाई नहीं कर सकते। मोस्टली, मोस्टली अगर कहाँ होता हो तो ऐसा बोल सकते थे। The woman whose mother is colour blind and father is haemophilic. फिर से एक बार लेंदी एमसीक्यू, सबसे लेंदी पेपर है अब तक का। The woman whose mother is colour blind, mother colour blind है एंड फादर इज हीमोफिलिक. तो यहाँ पे देखा जाए तो वो क्या होगी, कैरियर होगी, दोनों में आएगा उसका, एक्स सी आएगा मदर से, एक्स एच आएगा हीमो फादर से, तो वो दोनों के लिए, हीमोफीलिया के लिए और, और कलर ब्लाइंड के लिए भी कैरियर होगी। Then marriage a man whose mother is haemophilic, father is colour blind, तो कलर ब्लाइंड वाले आएगा, मदर से तो वाई आता नहीं है, मदर से आ, क्या आएगा मैन को, एक्स आएगा। मदर इज हीमोफिलिक मतलब एक्स एच आएगा, ठीक है, मदर से और फादर से कलर ब्लाइंड है लेकिन वहाँ से कुछ नहीं आएगा, वाई आएगा, तो वो कलर ब्लाइंड का एक्स पे होता है, तो उसका क्या होगा, एक्स एच वाई होगा, ठीक है। और इसका क्या होगा वुमन का, एक्स सी एक्स एच। अब इनका क्रॉस लेना है और उसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है ये पता करना है, ठीक है। तो एक्स सी एच ठीक है, एक्स सी एक्स एच का cross X C, sorry X C Y के साथ लेना है। तो देखो अभी पहला क्या आएगा, मदर से इधर से एक्स एच, सॉरी हाँ एक्स सी आएगा, कलर ब्लाइंड मदर से एक एक्स वाला आएगा एक्स सी, फादर से एक्स एच आएगा, तो वो क्या करेंगे X C X H daughter होगी, कैरियर होगी दोनों के लिए, ठीक है। फिर अगर अब मदर से एक्स एच आएगा, ठीक है, और फादर से एक्स एच, दोनों ये डॉटर होगी और ये क्या होगी हीमोफिलिक। फिर अभी फादर से वाई आएगा और इधर से एक्स सी आएगा, तो एक्स सी वाई सन होगा कलर ब्लाइंड। अब इधर से वाई फादर से और इधर से एक्स एच आएगा मदर से, तो एक्स एच वाई सन क्या होगा हीमोफिलिक। सो यहाँ पे क्या करेक्ट है पहचानना है। तो यहाँ पे दो डॉटर आई है, उसमें से एक कैरियर है, उसमें से एक हीमोफिलिक है, सन एक कलर ब्लाइंड है, एक हीमोफिलिक है। तो वो they won't have any child who is free from both disease, they won't have any child, है ना। एक्स सी एक्स है, डॉटर फ्री है दोनों डिसीज से, लेकिन वो कैरियर है। Half of their children are haemophilic while other are colour blind, नहीं, एक तो कैरियर है। Half of their children will be colour blind and one fourth will be haemophilic. देखो यहाँ पे हाफ मतलब एक डॉटर जो है हीमोफिलिक आई है, एक सन जो है हीमोफिलिक आया है, हाफ है, और एक कलर ब्लाइंड आया है, एक नॉर्मल आया है, तो मतलब क्या चार में से एक कलर ब्लाइंड है, मतलब क्या one fourth colour blind haemophilic है। नहीं ये गलत है, हाफ हीमोफिलिक आना चाहिए और one fourth colour blind, that is D option में दिया है, ठीक है, डी ऑप्शन में दिया है, सो डी ऑप्शन, ठीक है। सो गाइस फाइनली ये ये पेपर जो है सॉल्व हो गया है, मेरा गला जो है पूरा तरह सूख गया है, ठीक है। तो लास्ट में अगर कोई गलती हो गई हो तो नीचे बता देना, ठीक है। सबसे लेंदी पेपर था ये अब तक का, और सॉल्व करते करते मेरी आवाज़ जो है पूरा <clears throat> रफ हो गया है। सो यार इसी एफर्ट्स के लिए प्लीज़ यार लाइक करो, शेयर करो, और आप इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, ठीक है, डोंट फॉरगेट टू। और जल्द ही हम अनअकैडमी में आने वाले हैं, तो वहाँ पे लेक्चर चलेंगे। और अगर आपने मेरा पॉडकास्ट जो है सुना नहीं है तो मेरा पॉडकास्ट सुन सकते हो आप, ठीक है। NCERT line to line podcast series जो है हमारी चालू है, उसकी लिंक मैंने नीचे दी है, तो वो भी देख लेना। और जैसा कि मैंने बताया था SHORT Tricks का, तो SHORT Tricks की लिंक प्लेलिस्ट भी है, उसकी लिंक नीचे दी है। तो एनिमल किंगडम के, प्लांट किंगडम के सारे एग्जाम्पल के SHORT Tricks जो है मैंने बनाए हैं, क्रेब साइकिल के भी SHORT Tricks बनाई है, तो उसकी प्लेलिस्ट है नीचे, तो वो भी देख लेना यार, ठीक है। सो और फॉलो करो टेलीग्राम पे, ग्रुप ज्वाइन करो, वहाँ पे पीडीएफ, पीटीएफ, पीपीटीज हो या फिर कोई भी इन्फॉर्मेशन वो शेयर करता हूँ। INSTAGRAM का नोटिफिकेशन आया और INSTAGRAM पे भी मैं शेयर करता हूँ, ठीक है, बहुत सारी बातें। तो यहाँ पे स्कोर जो है मोस्टली क्या बता रहा है 336, मतलब यार बहुत सारे जो है मार्क करना रहेगा जल्दी जल्दी में, ठीक है, ठीक है। तो बाकी कुछ गलत हुआ होगा तो मैं आपको बता दूंगा। तब तक मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।